जो नेक्स्ट कार्ड आता है मेजर आरकाना में, that is the inner voice. अब इस कार्ड के डिजाइन को देखते हैं। पहले इस कार्ड का सिर्फ हम पिक्चराइजेशन समझते हैं क्या है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मून के सिंबल से रिलेटेड ये कार्ड है। आप देखेंगे क्रेसेंट बने हुए हैं। देखिए मैं अपना कर्सर स्क्रीन पे कर रही हूँ, ये देखिए सबसे पहला क्रेसेंट मून का ये है। सबसे पहला जो चंद्रमा है वो ये नीचे वाला है, राइट। यहाँ बीच में फिर चंद्रमा है, यहाँ जो सिर पे ताज है वो फिर चंद्रमा है, है ना। तो यहाँ पे क्या है, हम मून देख रहे हैं अलग-अलग फेजेस में। फिर अगर आप इधर से देखेंगे तो इधर से भी वही अक्स आ रहा है चंद्रमा जैसा। इधर आप देखेंगे तो दो डॉल्फिन्स हैं, यहाँ पे पानी है और यहाँ पे क्या है, कुछ क्रिस्टल सा है, कुछ फूल है। कलर्स अगर आप देखेंगे तो बहुत वाइब मतलब बहुत वाइब्रेंट तो नहीं कहूंगी, बहुत ही अच्छे कलर्स का यूज किया इन्होंने। अ, देखिए यहाँ पे जहाँ पानी और मून की एनर्जीज होंगी वहां ज्यादातर व्हाइट और ब्लू का कॉम्बिनेशन दिखेगा। तो they've used different shades of blue. Moreover अगर आप इधर देखेंगे तो इधर इन्होंने हल्का सा जो टच दिया है वो पर्पल कलर का दिया है, then they've given it of yellow. तो एक तरीके से अगर देखा जाए तो ये कार्ड हमें क्या-क्या बता रहा है। देखिए यहाँ मून से आप देख रहे हैं एनर्जीज कनेक्ट होते हुए ऊपर की तरफ यहाँ पे। तो ये कार्ड हमें हर पल हिंट्स दे रहा है एनर्जीज की, इंट्यूशन की, क्योंकि मून की अगर हम बात करें तो मून आपके मन को कंट्रोल करता है। और जितने लोग मून नंबर्स से रिलेट, पूर्णिमा और अमावस आती है तो उनके मूड स्विंग्स बहुत ज्यादा या तो हो जाते हैं, या वो बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं या वो बहुत ही ज्यादा उदास होने लग जाते हैं। तो मून की एनर्जीज हमारे मन को कंट्रोल करती हैं। टाइड्स को हमने स्कूल लाइफ में भी पढ़ा है कि जल तत्व को वो कैसे कंट्रोल करती हैं, कि हाई टाइड्स और लो टाइड्स मून की एनर्जीज होती हैं सारी। तो मून इतना ज्यादा रोल प्ले करता है इन सब चीजों में कि आप खुद आइडेंटिफाई नहीं कर पाते। प्लस मून जहां आता है वहां हम बात करते हैं अपनी इंट्यूशन की, क्योंकि मून की सिग्निफिकेंस हमारी इंट्यूशन भी है। अब Inner Voice, जो हमारे अंदर की आवाज है, वो बात कर शब्द दिल के माध्यम से, जैसे क्या होता है, किसी किसी बात के लिए आपका मन राजी हो जाता है या आप खुश हो जाते हैं, तो ये क्या है, आपकी Inner Voice आपको बताती है कि इसमें खुशी है, इसमें उतना सुकून नहीं है। तो अगर उसका कोई चेहरा होता तो वो क्या होता, जैसे काट के वो गोल चेहरा, अलर्ट, वॉचफुल, और वो डार्क और लाइट दोनों चीजों को एक्सेप्ट करता, क्योंकि लाइफ ऐसे ही चलती है, डार्क भी है लाइट भी है। अब जैसे दो हाथों ने वो क्रिस्टल पकड़ा हुआ है, अब क्रिस्टल क्या है? क्रिस्टल आपको खुद बता रहा है कि क्लैरिटी है। क्रिस्टल क्या करता है, हम इतने सारे क्रिस्टल्स को यूज करते हैं, कोई भी क्रिस्टल की आप बेसिक प्रॉपर्टी भी पढ़ेंगे तो वो अपनी एनर्जी से क्लेंस करता है, प्योरीफाई करता है उस जगह को, उस स्पेस को। तो क्लैरिटी आती है। आप सारी डुअलिटीज जो मन आपका दोनों तरफ होता है कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उससे आप बाहर आ जाते हैं क्योंकि आपका मन क्लियर हो जाता है। Inner Voice क्या करता है, इमोशंस में ले जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मून हमें इन्फ्लुएंस करता है, तो हमारी Inner Voice कई बारी ना हमें इमोशंस का भी एक अ, वो झलक दिखा देती है। जहां से होता क्या है, हम डॉल्फिन्स की तरह पहले हम बिल्कुल डीप जाते हैं, किसी बात को लेके हम चिंतित होते हैं या उदास होते हैं, फिर खुश हो जाते हैं। तो वो डॉल्फिन की तरह, जैसे पानी में डॉल्फिन्स ऊपर नीचे नाचती है, वैसे ही हमारा मन भी ऊपर नीचे होता रहता है। और ये किससे कनेक्टेड है? ये ब्राह्मणीय ऊर्जा से कनेक्टेड है, कॉस्मोस से कनेक्टेड है। और कैसे कनेक्टेड है? जो क्रेसेंट मून ऊपर सिर पे था, जहां से वो ल- निकल रहे थे ब्लू कलर के, आपने देखा, तो क्राउन चक्रा से कनेक्टेड है और अर्थ से कनेक्टेड है। अर्थ से कैसे कनेक्टेड है? जो हमने उसमें छोटे से वो प्लांट्स का देखा, देखिए ये जो छोटे से हमने प्लांट्स देखे, ये पीछे यहाँ पे जहाँ मेरा कर्सर है आप देख पाएंगे छोटी छोटी पत्तियां हैं यहाँ पे। ये क्रिस्टल है, यहाँ पे देखिए काला और सफेद दोनों रंग है, तो यानी कि वो अंधेरे को भी उसी उससे स्वीकार करता है जिससे रोशनी को। ये डॉल्फिन्स जब नाच रही हैं तो ये इमोशंस के अ, बल पे नाच रही है। इमोशंस क्यों? क्योंकि पानी या जल तत्व जिस कार्ड में हमें दिखता है तो हम उसे इमोशंस से रिलेट करते हैं, क्योंकि मन भी हमारा अस्थिर है पानी की तरह ही। फिर ये जो आप देख रहे हैं पीछे प्लांटेशन जो छोटे छोटे हैं, ये अर्थ एलिमेंट को सिग्निफाई करता है।
अब हम्म, कई बार ऐसी अ, ऐसा समय आता है जब दो आवाजें हमें खींच रही होती है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है कि हमें क्या करना चाहिए, और हम अंदर से चाहते हैं कि जो सही हो हम वही करें। तो तभी हमें सच सुनाई भी देता है जब हम इसको स्वीकार कर लेते हैं। अगर आपको अपने मन के अंदर सच्चाई समझ में आ जाती है या आप सुन लेते हैं, तो इसका मतलब कि वो आपके अंदर वास करता है, वो सच्चाई आपके अंदर बसती है। तो जब आप आंख खोलते हैं तो क्या होता है, जैसे सच ने आंखें खोल ली, वो नजारा होता है। तो ये एक तरीका है इसके लिए। जो हम मेडिटेशन करते हैं वो कैसे करते हैं, जैसे आपको कोई पर्टिकुलर चीज तनाव दे रही है या आपको नहीं समझ में आ रहा है इसमें आपको क्या करना चाहिए, तो आप कुछ मत कीजिए। ये जो कार्ड्स हैं, इन कार्ड्स की एनर्जीज बहुत प्योर हैं। आप इस कार्ड को, Inner Voice के कार्ड को आप अपने हाथों के बीच में इस प्रकार से पकड़ लेंगे। अपने दोनों हाथों के बीच में सैंडविच की तरह आप इसे रखेंगे और रख के आप बस अपनी आंखें बंद करके और रिक्वेस्ट करेंगे कॉस्मोस से, क्योंकि कॉस्मोस की एनर्जीज हैं। तो हम रिक्वेस्ट करते हैं कॉस्मोस से कि जो भी सच हो, जो भी सही हो, उसी चीज से रिलेटेड आपका मार्गदर्शन करें। और ये करके आप बस आंखें बंद करके सिर्फ वो आवाज सुनेंगे जो आपका अंतर्मन आपको बता रहा है। और जब आपको उस चीज का जवाब मिल जाएगा तो हर चीज सेटल होने लग जाती है, क्योंकि आपका मन इस चीज को समझता है कि कैसे स्वीकार करना है और कैसे आगे रिएक्ट करना है। फिर और जब आपने कर दिया तो आप क्या करेंगे, फिर आप जब जवाब मिल गया आंखें खोल लेंगे, कार्ड को वापस प्लेस कर देंगे। क्योंकि जो सच है उसको कभी कोई छुपा नहीं सकता। वो रेडिएंट होता है, ब्लिसफुल होता है, आपके अंदर वास करता है। और अगर आप इसको सुनने लग जाते हैं तो आपको फिर शब्दों के पीछे छुपने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि अपने आप में ही ये सब कुछ सेटल कर देता है। इसकी सुंदरता अगर आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे अंधेरों के पीछे से रोशनी चल के सामने को आ गई है। तो भाव सुंदर है, और अगर आप देखेंगे तो आचरण भी बहुत सुंदर है, क्योंकि इसके लिए आपको छुपाने के लिए लेयर्स नहीं चाहिए।
तो ये आपकी Inner Voice का है। अगर हम देखें तो osho का ये मानना था कि अगर आपकी अंतरात्मा, अगर आपकी Inner Voice आपको किसी चीज के लिए कुछ बोल रही है तो उस पे आप विश्वास करें, आप उस पल के लिए विश्वास करें। आपको दूसरों को बताना नहीं पड़ेगा, आपको एक्सप्रेस नहीं करना पड़ेगा, because जैसे सूर्यदेव हैं, उनकी रोशनी को उन्हें बताना या जताना नहीं पड़ता, उनकी रोशनी कोई रोक ही नहीं सकता। कितना भी अंधेरा हो नहीं छुपती है, दिन दिन नजर आता है। तो वैसे ही कि कितनी भी बुराई हो, कितना भी झूठ हो, कितना भी हो, लेकिन सच को आप छुपा नहीं सकते। Right. Any questions related to this card?